महाराश्र में कोर्णा के मामले कम होने लगे हैं कई तरह की पाबंदियों से छूट भी दी जा चुके लेकिन ठाकरे सरकार द्वारा लंबे समय से मंदिर खोलने की इजाज़त नहीं दी जारी थी ऐसे में इस मुद्धे पर राज्य में जम कर विवाद था वीजेपी लगातार सरकार को कटगरे में खड़ा कर रहे थी अब इस तबाव की वीच राज्य सरकार ने बड़ा फैसला लिया है महाराश्र में 7 अक्टूबर से मंदिरों को खोल दिया जाएगा जानकारे दी गई है कि नवरातरी के पहले दिन यानी की 7 अक्टूबर से राज्य के सभी मंदिरों को खोल दिया जाएगा सियम आफिस के तरफ से एक बयान जारी कर ये फैसला सुनाया गया है अब मंदिरों को खोलने की अजाज़त जरूर दी गई है लेकिन कोरोना नियमों का सक्ती से पालन करना होगा सरकान इस पश्ट कर दिया है कि कोरोना नियमों का हर इस्तिती में पालन होना आवशक रहेगा फिर चाहे वो मास्क पहनना हो या फिर सोशल डिस्चंसिंग का पालन करना इस मामले में किसी भी तरह की लापरवाई को नजर अंदास नहीं किया जाएगा सिये मुद्धव ठाकरे ने कहा कि हमने कोरोना की तीसी लहर से लड़ने की तयारी कर ली है अब धीरे धीरे सब खोला जा रहा है मामले जरूर कम हो रहे हैं लेकिन हमें सावधानी बरतनी होगी मंदिर जरूर खोले जा रहे हैं लेकिन कोरोना प्रोटोकॉल का सक्ती से पालन किया जाएगा कैमर परसन राज कुमार मोहर के साथ अभिशेक पान से की रिपोर्ट